Hello and welcome back guys, MySQL की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए पिछली वीडियो के अंदर हमने देखा कि कैसे हम किसी भी एक टेबल के अंदर डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं और आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि कैसे हम अपनी टेबल के अंदर के डेटा को अपडेट कर सकते हैं। So let's get started. Now सबसे पहले मैं खोल लूंगा अपना MySQL। सो यहाँ पर मैंने अपना MySQL खोली और फटाफट से मैं अपना पासवर्ड एंटर कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं आ चुका हूँ MySQL के अंदर। सबसे पहले तो हमने यहाँ पर अपना स्कूल नाम का एक Database बनाया था, तो मैं उस Database को यूज़ कर लेता हूँ यूज़ स्कूल लिखकर, और यहाँ पर मैं देख लेता हूँ एक बार हमने स्टूडेंट नाम की टेबल बनाई थी, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट्स। यहाँ पर मेरी ये टेबल थी, इसके अंदर मैंने ये सब डेटा इंसर्ट किया हुआ था। अब यहाँ तक हम ये सब कुछ कर चुके थे पिछली वीडियो तक। अब हम बात करेंगे update command के बारे में आज की इस वीडियो के अंदर। सो update करने के लिए हम अपने टेबल के अंदर के डेटा को अपडेट कर सकते हैं, किसी भी डेटा को किसी भी एक पर्टिकुलर कॉलम के अंदर किसी भी डेटा को या फिर पूरे के पूरे कॉलम को भी। सो यहाँ पर हम क्या करना चाहेंगे, हम चाहते हैं कि मार्क्स नाम का हमारा कॉलम है, यहाँ पर मार्क्स हैं सारे स्टूडेंट्स के। हम चाहते हैं फॉर एग्जाम्पल सब स्टूडेंट्स के मार्क्स दो से बढ़ जाएं, यानी कि सब सारे मार्क्स में प्लस टू प्लस टू हो जाए। तो हम क्या करेंगे, इसके लिए हम update command का यूज करेंगे। इट्स जस्ट एन एग्जाम्पल, आप इसके अलावा कोई और एग्जाम्पल भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं सारे स्टूडेंट्स के मार्क्स दो से बढ़ाना चाहता हूं, तो यहाँ पर हमको यूज करना होगा update command को और लिखना होगा अपडेट स्टूडेंट, यानी कि अपडेट देन टेबल का नाम। उसके बाद हमको लिखना होगा सेट कॉलम का नेम, कॉलम मुझे अपडेट करना है मार्क्स, तो marks is equals to marks plus two में लिख दूंगा, यानी कि अपडेट कर दो स्टूडेंट टेबल को, update table name, table name हमारा स्टूडेंट है, देन सेट कर दो, सेट कर दो मार्क्स को मार्क्स प्लस टू, यानी कि यहाँ पर मार्क्स प्लस टू होगा और वो मार्क्स के अंदर असाइन हो जाएगा। फॉर एग्जांपल 80 80 plus two is equals to 82 marks के अंदर चले जाएगा, यानी कि सेट हो जाएगा। और सेट कहां पर होगा, टेबल के अंदर, स्टूडेंट टेबल के अंदर। सो अपडेट कर रहे हैं हम स्टूडेंट टेबल को और सेट कर रहे हैं हम पर्टिकुलर कॉलम को। सो इस बात को आप ध्यान रखें कि अपडेट के साथ हमेशा टेबल नेम आएगा और सेट के साथ हमेशा कॉलम नेम आएगा, जिस कॉलम पे हम उस ऑपरेशन को परफॉर्म करना चाहते हैं। तो यहाँ पर सिंपली अब मैं लगा दूंगा सेमीकोलन और जैसे ही मैं एंटर करूंगा तो यहाँ पर मेरे आ चुका है फोर रोज अफेक्टेड। अब मैं क्या करूंगा, फिलहाल मैं इसे थोड़ा जूम करता हूं आपके लिए। हाँ, तो अब, अब क्या करेंगे हम, हम देख लेते हैं अपना डेटा भी कि भाई अपडेट हुआ भी है या नहीं। मैं कर लूंगा सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट और यहाँ पर मैं देखूंगा तो यहाँ पर आप देखें 80 का 82 हो गया, 90.5 का 92.5 हो गया, 87.5 हो गया और ये 77 हो गया जो कि पहले 75 था। तो इस प्रकार से हमारा ये सारे रिकॉर्ड्स इंक्रीमेंट हो गए हैं दो से। अब इसको इस तरह से ना लिखकर अगर आप चाहें तो पूरा कंप्लीट एक लाइन में भी लिख सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपको स्टूडेंट के बाद यहाँ पर मतलब टेबल के बाद आपको एंटर करके दूसरी लाइन में ही आना है। ये जस्ट मैं आपको दिखा रहा था, आप चाहें तो एक लाइन में भी क्वेरी लिख सकते हैं और मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप लिख सकते हैं update student set marks is equals to मार्क्स प्लस वन, एक से मैं और बढ़ा देता हूँ मार्क्स, और अब मैं जैसे ही एंटर करूंगा तो ये ऐसे भी हो जाएगा हमारा सिंपली एक लाइन में अगर हम लिखेंगे। और अब मैं अगर करके देखूं तो हमारे यहाँ पे आ चुका है 82, हमारा 83 बन गया और बाकी सब में भी एक से इंक्रीमेंट हो गए सारे मार्क्स। सो इस प्रकार से हम किसी भी एक पर्टिकुलर कॉलम के अंदर के डेटा को अपडेट कर सकते हैं, उसको इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि मैं प्लस वन ही करना चाहता हूँ, मैं माइनस वन भी कर सकता हूँ, मैं बेसिकली कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता हूँ। बस सिंटेक्स आपको याद रखना है कि अपडेट के साथ हमेशा टेबल नेम आएगा और सेट के साथ हमेशा कॉलम नेम आएगा, जिस कॉलम पर आप उस ऑपरेशन को परफॉर्म कर रहे हैं। अब यहीं पर मैं एक और बात आपको बता दूं, इस प्रकार से तो हमने ये अपडेट कर लिया। अब आपको कई जगह लिखा हुआ दिख सकता है या फिर आप ये करके भी देख सकते हैं। आप अगर लिखेंगे select, uh, roll number for example, roll number and, uh, name, star से तो हमारा सब कुछ सेलेक्ट हो जाता है। मैं आ, सिर्फ रोल नंबर और नेम लेना चाहता हूं और मैं यहाँ पर अगर लिख दूं मार्क्स प्लस टू, आप इस एग्जांपल को ध्यान से देखें, मार्क्स प्लस टू लिख दूं मैं और यहाँ पर मैं लिख दूं फ्रॉम स्टूडेंट। अगर मैं इस प्रकार से लिखता हूं कि सेलेक्ट कर लो भाई रोल नंबर को, नेम को और मार्क्स प्लस टू को, और अब मैं अगर रिजल्ट देखूं तो आपको दिखेगा कि रोल नंबर है और नेम है और मार्क्स प्लस टू हो गए हैं, यानी कि इसमें भी टू इंक्रीमेंट हो गया, इसमें भी हो गया, इसमें भी हो गया। तो आप कहेंगे तो भाई ये तो बिना update command चलाए हमारा काम हो गया, हमने डायरेक्ट सेलेक्ट कर लिया। तो गाइज यहाँ पर ये सिर्फ हमको एक व्यू दे रहा है कि भाई मार्क्स प्लस टू नाम का कॉलम इसने यहाँ पर हमको सेलेक्ट करके दिखा दिया, यानी कि हमने डायरेक्टली सेलेक्ट स्टेटमेंट के अंदर इसे दिया हुआ है, तो ये हमको सिर्फ अभी दिख रहा है सेलेक्ट करने के बाद डेटा। अगर मैं अपनी ओरिजिनल टेबल देखूं ना, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट करूं, तो वहां पर अगर मैं देखूंगा तो यहाँ पर मार्क्स एज इट इज होंगे, क्योंकि वो टेबल के अंदर अपडेशन नहीं हुई है, सिर्फ हमने डेटा को सेलेक्ट किया है मार्क्स प्लस टू लिखकर, जबकि update command से एक्चुअल टेबल जो आपकी एग्जिस्ट करती है उसके अंदर का डेटा अपडेट हो जाएगा। सो ये इन दोनों के बीच का डिफरेंस है। आई होप आपको क्लियर होगा। यहाँ पर सिर्फ हम मार्क्स प्लस टू सेलेक्ट कर रहे हैं कि मार्क्स में दो बढ़ाकर हमको जस्ट दिखा दो, सेलेक्ट कर लो उस डेटा को, और update command से हम उस एक्चुअल टेबल के अंदर घुस के उस एक्चुअल टेबल के अंदर के कॉलम के अंदर का डेटा को मॉडिफाई करके अपडेट कर रहे हैं। सो आई होप आपको ये क्लियर होगा। हमेशा जब आपको टेबल के अंदर के डेटा को अपडेट करना है, उस टेबल को अपडेट करना है, तो आप update command का ही यूज करेंगे। अब यहाँ पर तो हमने क्या किया, हमने update command को यूज किया, सेट कर लिया मार्क्स को और हमारे सारे के सारे मार्क्स अपडेट हो गए। अब हो सकता है कि स्टूडेंट्स के पेपर चेक हुए और हो सकता है कि किसी एक पर्टिकुलर रोल नंबर के किसी बच्चे के मार्क्स में इंक्रीमेंट आया है। जब क्रॉस चेक करके देखा मार्क्स को तो वहां पर एक दो नंबर बढ़ रहे थे, लेकिन भाई हमने तो यहाँ पर एक कंडीशन अप्लाई की तो ये सारे के सारे बच्चों के इसने मार्क्स बढ़ा दिए। यहाँ पर हमने जो स्टेटमेंट लिखी थी तो उसमें हमने डायरेक्ट लिखा था update students at marks is equal to marks plus one, यानी कि टेबल के अंदर के पूरे के पूरे कॉलम में जितनी भी रो एग्जिस्ट करती हैं सारे के सारे एंट्रीज के लिए वो मार्क्स अपडेट हो गए। बट हम अगर एक पर्टिकुलर एंट्री के लिए ऐसा करना चाहते हैं तो हम वो भी कर सकते हैं by using दी वेयर क्लॉज। और इसके बारे में हम अपनी अगली वीडियो में एकदम डीप अंडरस्टैंडिंग लेंगे और प्रैक्टिकली समझेंगे कि वेयर क्लॉज को कैसे यूज किया जाता है। और इसके बाद आपके मन में अपडेट को लेकर कुछ भी क्वेश्चन नहीं रह जाएंगे, आपको एकदम सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। सो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही रखूंगा। इस वीडियो में हमने देखा update command के बारे में। आई होप आपको सारी चीजें क्लियर होंगी। Thank you so much guys for watching this video and I will see you in the next one.